नमस्कार दोस्तों, Competition Community elearning platform में आपका स्वागत है। इस si की विशेष कक्षा में मैं अनिकेत देवांगन आप लोगों के लिए लेकर आया हूं अर्थव्यवस्था से संबंधित और भी कुछ यहां पर महत्वपूर्ण प्रश्नावली। तो चलिए आज की विशेष सूची हम लोग यहां पर देखते हैं। आज की विशेष सूची कुछ इस प्रकार है। सर्वप्रथम आज हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे वित्तीय समावेशन के बारे में। तो ये वित्तीय समावेशन होता क्या है? देखो, वित्तीय समावेशन का मतलब है यहाँ पर कि देश के प्रत्येक नागरिकों को बैंकिंग इंफ्रास्ट्रक्चर से या बैंकिंग तंत्र से यहाँ पर जोड़ना, क्योंकि देखो बैंक ही एक ऐसे माध्यम होते हैं जो लोगों को एक यहाँ पर इन्वेस्टेबल फंड क्या करते हैं, यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। इन्वेस्टेबल फंड प्रोवाइड कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है? देखो, लोगों को स्वरोजगार के लिए ऋण देने वाले कौन है यहाँ पर? बैंक है। इवन तो हम लोग क्या देख रहे हैं, लोगों को जो विभिन्न प्रकार की सरकारी योजनाओं का जो यहाँ पर लाभ मिल रहा है वो भी बैंकों के माध्यम से ही मिलता है। जैसे हम लोग स्टैंड अप इंडिया की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, या स्वरोजगार के लिए यहाँ पर ऋण की बात कर लिए, या किसानों के लिए यहाँ पर ऋण की यहाँ पर बात कर लिए, प्रधानमंत्री यहाँ पर फसल बीमा योजना की बात कर लिए, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र की यहाँ पर बात कर लिए। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र किसको बोलते हैं कि जब डायरेक्टली यहाँ पर सरकार आ, भाई भ्रष्टाचार रहित समाज की स्थापना करने के लिए जो भी यहाँ पर बेनिफिट है गवर्नमेंट का वो डायरेक्टली आपके अकाउंट में यहाँ पर भेजे, इसे हम क्या बोलते हैं यहाँ पर डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र। तो कहने का मतलब चाहे वो मनरेगा की मजदूरी हो, चाहे हम लोग क्या देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री आवास योजना का यहाँ पर पैसा ही क्यों ना हो, ये डायरेक्टली उस बेनिफिशियरी के यहाँ पर ध्यान में रखना है कि अकाउंट में वो पैसा क्या किया जाता है, भेजा जाता है। तो कहने का मतलब जब तक ये बैंक नहीं होंगे तब तक, और लोग बैंक से नहीं जुड़ेंगे तब तक ये सारे बेनिफिट का वो यहाँ पर या ये सारे चीज़ों का यहाँ पर वो बेनिफिट नहीं उठा सकते। तो दैट मीन्स वित्तीय समावेशन भाई आज के डेट में अगर हम लोग को यहाँ पर तेज़ी से डेवलप होना है तो बैंकों की ज़रूरत अपने को उतनी ही ज़्यादा यहाँ पर पड़ने वाली है। तो हम यहाँ पर वित्तीय समावेशन और उससे संबंधित कुछ यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्नावली के ऊपर में क्या करेंगे, यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, उसके बाद में हम यहाँ पर जाएंगे मुद्रा बाजार और मुद्रा बाजार के क्या-क्या अंग है उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नावली, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। फिर यहाँ पर पूंजी बाजार के ऊपर में हम यहाँ पर जाएंगे। फिर हम लोग वित्त आयोग और जो वित्त आयोग के अभी लेटेस्ट यहाँ पर रिपोर्ट जो है उसके बारे में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो चलिए पहले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। और पहला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि निम्नलिखित में कथनों पर विचार कीजिए। पहला बाजार ऋणदार ऋणदान, दूसरा ट्रेजरी बिल, तीसरा भारतीय रिजर्व बैंक को निर्ग-, निर्गमित विशेष प्रतिभूतियां। इनमें से कौन आंतरिक ऋण का यहाँ पर घटक है? तो आंतरिक ऋण या जिसको हम लोग इंटरनल लोन की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं वो कौन सा ऋण होता है? देखो, ये सरकार के द्वारा एक फाइनेंशियल ईयर में लिया गया वो ऋण होता है जो अपने डोमेस्टिक मार्केट से या घरेलू बाजार से यहाँ पर सरकार यहाँ पर वसूलता है। तो जैसे हम लोग क्या देख रहे हैं, जनता का उसने बिल और बॉन्ड यहाँ पर जारी किया, या फिर हम लोग क्या देख रहे हैं हमारे फाइनेंशियल मार्केट लाइक हम लोग क्या देख रहे हैं बैंक वगैरह हो गए या और भी कोई यहाँ पर दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट हो गए वहाँ से उसने उधार लिया, या फिर हम लोग क्या देख रहे हैं आरबीआई ने यहाँ पर नया नोट छापा। तो ये सब आंतरिक ऋण के क्या होते हैं यहाँ पर प्रकार होते हैं। तो भाई हम लोग क्या देख रहे हैं कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए कि इसमें से कौन आंतरिक ऋण के यहाँ पर घटक है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं मार्केट से बोरो करना, बिल्कुल हम लोग क्या देख रहे हैं ये आंतरिक ऋण का प्रकार होगा। दूसरा हम लोग क्या देख रहे हैं ट्रेजरी बिल, ये भारत सरकार के नाम पे यहाँ पर जारी किए जाते हैं जो वर्तमान में इक्यावन, इक्यानवे दिवसीय, एक सौ बयासी दिवसीय, या हम लोग क्या देख रहे हैं थ्री सिक्सटी फोर डेज के ये क्या होते हैं बिल होते हैं, जिसको जीरो कूपन बोनस के नाम से भी हम लोग यहाँ पर जानते हैं। तो ट्रेजरी बिल यहाँ पर जारी किए जाते हैं जो कि मार्केट से ऋण लेने का एक यहाँ पर क्या है तरीका है। वहीं हम लोग क्या देख रहे हैं भारतीय रिजर्व बैंक को निर्गमित विशेष प्रतिभूतियाँ, ये जो सभी जो है वो इंटरनल लोन के ही क्या है यहाँ पर प्रकार है। तो ऑप्शन वन, टू और थ्री क्या होगा अपना यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं हम। अगला प्रश्न है यहाँ पर निम्नलिखित में कौन सा एक वित्तीय समावेशन का उद्देश्य नहीं है। तो जैसे मैंने वित्तीय समावेशन बताया था क्या कि प्रत्येक नागरिकों को बैंकिंग स्ट्रक्चर से कनेक्ट करना वित्तीय समावेशन कहलाता है। तो चलिए ऑप्शन की ओर आगे बढ़ते हैं। गरीब आबादी के लिए वित्तीय सेवाओं का विस्तार करना, तो बिल्कुल हम लोग क्या देख रहे हैं गरीब आबादी के लिए यहाँ पर वित्तीय समावेशन को विस्तारित करने के लिए क्या लेकर आया था भाई फाइनेंस वित्तीय समावेशन यूज़ किया गया था। दूसरा ऑप्शन देखते हैं कमजोर वर्ग की संभावित समृद्धि के द्वार खोलना। बिल्कुल हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये भी वित्तीय समावेशन का एक उद्देश्य है कि कमजोर वर्ग के लोगों को यहाँ पर अगर विकास का द्वार खोलना है तो अपने को बैंकों से उनको यहाँ पर जोड़ना जरूरी होगा, क्योंकि मैंने क्या बोल रहा है ये स्वरोजगार के लिए ऋण देते हैं या आर्थिक सामाजिक स्थिति सुधारने के लिए विभिन्न प्रकार के यहाँ पर बेनिफिट यहाँ पर लोगों को क्या करते हैं प्रोवाइड करते हैं। तीसरा यहाँ पर बोला है कि बैंकिंग अधो संरचना को सिकोड़ना, तो यहाँ पर सिकोड़ना शब्द का यहाँ पर प्रयोग किया गया है, जबकि वित्तीय समावेशन का मेन उद्देश्य क्या है कि प्रत्येक नागरिकों को बैंकिंग सुविधा यहाँ पर क्या करना प्रदान करना। तो इस प्रश्न के अनुसार हम लोग क्या देख रहे हैं ऑप्शन सी अपना क्या होगा करेक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पर पूछा है कि कौन सा उद्देश्य नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि भारतीय रिजर्व बैंक ने भारत में वित्तीय समावेशन हेतु तो भुगतान बैंक की स्थापना का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया है। इन बैंकों की स्थापना की सिफारिश किस समिति ने की थी? भुगतान बैंक या पेमेंट बैंक जिसे हम लोग यहाँ पर कहते हैं, ध्यान में रखना। तो वित्तीय समावेशन को लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए 2013 में एक समिति का यहाँ पर गठन किया गया था, जिसे हमें हमने यहाँ पर बोला नचिकेत मोर कमेटी। इस कमेटी ने यहाँ पर रिकमेंडेशन दिया यहाँ पर कि भाई अगर वित्तीय समावेशन के अगर लक्ष्य को यहाँ पर प्राप्त करना है तो ध्यान में रखिएगा ये लक्ष्य कैसे प्राप्त किया जाएगा। इन्होंने यहाँ पर बोला कि 2014 से लेकर एक वर्ष का उसने यहाँ पर लक्ष्य रखा और इस एक वर्ष के लक्ष्य के अंतर्गत में 18 से अधिक आयु वर्ग वाले जो व्यक्ति हैं ऐसे 50% व्यक्तियों की यहाँ पर खाते को क्या करना था, यहाँ पर खोलना था। तो इस कमेटी के सिफारिश पर ही हम लोग क्या देख रहे हैं, 2014 में ही हम लोग क्या देख रहे हैं, दो अलग-अलग बैंकों का यहाँ पर गठन आ, का यहाँ पर प्रस्ताव रखा गया और ये बैंक है यहाँ पर पेमेंट बैंक और दूसरा हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर स्मॉल फाइनेंस बैंक। तो जो ये पेमेंट बैंक है हम लोग क्या देख रहे हैं, इसकी जो शाखाएं हैं वो केवल ग्रामीण इलाकों में ही यहाँ पर खोली जाएंगी। स्मॉल फाइनेंस बैंक है ये किसी भी इलाके में इसकी शाखाएं क्या की जा सकती है, यहाँ पर खोली जा सकती है, ताकि वित्तीय समावेशन के लक्ष्य को यहाँ पर प्राप्त किया जा सके। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रश्न के अनुसार हम लोग क्या देख रहे हैं, नचिकेत मोर क्या होगा अपना, ऑप्शन डी क्या होगा, करेक्ट होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है गिल्ट एज बाजार से, गिल्ट एज बाजार जो है वो किससे संबंधित है। तो गिल्ट एज बाजार की जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो ध्यान में रखना ये उस बाजार को बोलते हैं जहाँ पर सरकारी प्रतिभूति और ऋण पत्रों की क्या हो यहाँ पर खरीदी बिक्री हो। ऐसे मार्केट को हम लोग क्या बोल रहे हैं, गिल्ट एज मार्केट। तो एक फाइनेंशियल मार्केट का एक क्या है, एक अंग है ये, तो ध्यान में रखिएगा। तो गिल्ट एज बाजार किससे संबंधित है, तो ध्यान में रखना ऑप्शन बी करेक्ट होगा। सरकारी प्रतिभूतियों के बाजार को हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, गिल्ट एज मार्केट कहते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर यहाँ पर विचार कीजिए। ठीक है, तो इंडियन इकोनॉमी के रिस्पेक्ट में हम लोग निम्नलिखित यहाँ पर जो स्टेटमेंट है उस पर हम लोग को क्या करना है, विचार करना है कि इनमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि वाणिज्यिक पत्र या कमर्शियल पेपर अल्पकालीन प्रतिभूति रहित यहाँ पर वचन पत्र है। तो ध्यान में रखना हम लोग क्या देख रहे हैं कि वाणिज्यिक पत्र या कमर्शियल पेपर, ये ध्यान में रखना है ऐसे कंपनी द्वारा यहाँ पर जारी किए जाते हैं जो ऑलरेडी शेयर मार्केट में यहाँ पर क्या है, एनरोल्ड है। तो जो शेयर मार्केट में एनरोल्ड है, ठीक है, ऐसे कंपनी के द्वारा ये कमर्शियल यूज़ के लिए अपने शॉर्ट टर्म के यहाँ पर नीड को पूरा करने के लिए यहाँ पर जारी किए जाते हैं, ध्यान में रखिएगा। और इनको जारी करने के लिए हम लोग क्या देख रहे हैं, वही कंपनी जो आरबीआई के द्वारा मान्यता प्राप्त किसी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी से जो यहाँ पर सर्टिफिकेट लिए हो और जिसके मिनिमम हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर जो कैपिटल है वो चार करोड़ रुपया हो, ऐसे कंपनी ही यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं, कमर्शियल पेपर क्या कर सकते हैं यहाँ पर जारी कर सकते हैं, अपने व्यापारिक गतिविधियों को यहाँ पर करने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो ऑप्शन एक क्या हो रहा है यहाँ पर, करेक्ट हो रहा है। दूसरा हम लोग क्या देख रहे हैं, जमा प्रमाण पत्र या सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किसी निगम को निर्गत किए जाने वाला दीर्घकालीन पत्र है। तो ध्यान में रखना, ये जितने भी हम लोग यहाँ पर पत्र पढ़ रहे हैं ये सब यहाँ पर मनी मार्केट का क्या है, यहाँ पर पार्ट है। और मनी मार्केट किसको कहते हैं, जो एक ऐसा मार्केट जो एक साल से कम के लिए अपने को यहाँ पर ऋण प्रदान करके देता है। तो जो अल्पकालीन जहाँ पर ऋण पत्रों की खरीदी बिक्री यहाँ पर हो रही है, ऐसे मार्केट को हम लोग क्या बोले थे, मनी मार्केट बोले। ठीक है, तो ध्यान में रखिए, तो ये ऑप्शन क्या होगा, ऑलरेडी गलत होगा क्योंकि दीर्घकालीन प्रपत्र की यहाँ पर बात कर, कर दी गई है। तीसरा हम लोग देख रहे हैं शीघ्रावधि द्रव या कॉल मनी अंतर बैंक लेन देन के लिए यहाँ पर प्रयुक्त अल्प अवधि का वित्त है। तो बिल्कुल ये भी ऑप्शन करेक्ट है। यहाँ पर किसकी बात की जा रही है, कॉल मनी मार्केट की यहाँ पर क्या की जा रही है, बात की जा रही है। तो ध्यान में रखना, जब भी यहाँ पर दो बैंकों को, ठीक है, या किसी बैंक को यहाँ पर शॉर्ट टर्म के लिए, यहाँ पर short term that means zero day, seven day, fourteen day, ऐसे दिवसीय यहाँ पर ऋण की यहाँ पर जब आवश्यकता पड़ती है तो वो किसी दूसरे बैंक जिनके पास में कैश पड़ा हुआ है उनसे ये कॉल पे क्या करते हैं, यहाँ पर संपर्क करते हैं और उससे अपने जो भी आवश्यकता है शॉर्ट टर्म की उसको यहाँ पर पूरा करते हैं। तो ध्यान में रखिएगा, ये एक अंतर बैंक लेन देन के लिए प्रयुक्त एक अल्प अवधि का यहाँ पर वित्त है, ध्यान में रखिएगा, जिसको हम क्या बोलते हैं यहाँ पर कॉल मनी मार्केट बोलते हैं। तो ध्यान में रखना ऑप्शन तीन भी क्या होगा, करेक्ट होगा। चौथा में हम लोग जाते हैं तो शून्य कूपन बॉन्ड या जीरो कूपन बॉन्ड अनुसूचित व्यापारिक बैंकों द्वारा निगमों को निर्गत किए जाने वाले ब्याज सहित अल्पकालीन बॉन्ड है। तो ध्यान में रखना, शून्य कूपन बॉन्ड या जीरो कूपन बॉन्ड अनुसूचित व्यापारिक बैंकों द्वारा निगमों को निर्गत निर्गत किए जाने वाले ब्याज सहित अल्पकालीन बॉन्ड है। तो ध्यान में रखना, ध्यान में रखना ये क्या है यहाँ पर गलत है। जो जीरो कूपन बॉन्ड है वो भारत सरकार के द्वारा यहाँ पर क्या किए जाते हैं, जारी किए जाते हैं। ठीक है, भारत सरकार के द्वारा जारी किए जाते हैं। क्लियर। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, ऑप्शन एक और तीन बस क्या है यहाँ पर केवल करेक्ट है। तो ये क्या होगा अपना यहाँ पर सही होगा दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर निम्नलिखित में कौन भारत के शेयर बाजार के कार्य को यहाँ पर नियंत्रित करता है। तो ध्यान में रखना, शेयर मार्केट, कमोडिटी मार्केट को यहाँ पर कंट्रोल करने के लिए security and exchange board of India या जिसे हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर सेबी के नाम से यहाँ पर जानते हैं कि यहाँ पर स्थापना की गई है। तो security and exchange बोर्ड ऑफ इंडिया जो है, security and exchange board of India जो है, वो ध्यान में रखना कि भारत में शेयर मार्केट को यहाँ पर रेगुलेट करने का क्या कर रहा है, यहाँ पर काम कर रहा है। तो ऑप्शन बी क्या होगा इसका यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर सेंसेक्स के बारे में है या संवेदी शेयर सूचकांक के बारे में है। संवेदी सूचकांक सेंसेक्स में चढ़ाव का क्या तात्पर्य है? देखो हम लोग क्या देख रहे हैं, सेंसेक्स जो बीएसई का यहाँ पर एक फ्लैगशिप इंडेक्स है, अगर इसमें ग्रोथ दिख रहा है, इसमें चढ़ाव दिख रहा है, कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि ध्यान में रखना सेंसेक्स की अगर जब हम लोग बात करते हैं तो ये 30 लीडिंग कंपनियां यहाँ पर जो होती है, इसके बेस पे मार्केट की दिशा क्या करता है ये बताता है कि मार्केट में हम लोग क्या देख रहे हैं, तेज़ी देखने के लिए मिल रहा है कि मार्केट में यहाँ पर सुस्ती देखने के लिए मिल रही है। तो ध्यान में रखना कि बम्बई शेयर बाजार के साथ पंजीकृत सभी कंपनियों के शेयर के मूल्य में चढ़ाव, बिल्कुल नहीं। हम लोग क्या देख रहे हैं, कुछ चुनिंदा यहाँ पर 30 कंपनियों के यहाँ पर ऊपर में डिपेंड होता है। अगर वो ग्रो कर रही हैं तो मार्केट ग्रो कर रहा है, अगर वो अगर डाउन में जा रही है तो मार्केट में अपने को सुस्ती यहाँ पर दिखाई पड़ती है। बी हम लोग क्या देखते हैं यहाँ पर कि राष्ट्रीय शेयर बाजार के साथ पंजीकृत सभी कंपनियों के शेयर के मूल्य में चढ़ाव, तो बिल्कुल भी नहीं, ये ऑप्शन भी क्या होगा, गलत होगा। यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि बम्बई शेयर बाजार के साथ पंजीकृत एक कंपनी समूह, एक कंपनी समूह, कितने कंपनी समूह, 30 कंपनी के समूह के शेयरों के मूल्य में समग्र चढ़ाव। तो ध्यान में रखना ऑप्शन क्या होगा यहाँ पर, सी क्या होगा यहाँ पर, करेक्ट होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। और अगला प्रश्न यहाँ पर बोलता है कि बुल तथा बियर, बुल तथा बियर किस व्यापार क्षेत्र से जुड़े हैं? तो ध्यान में रखना जो बुल मार्केट या बियर मार्केट यहाँ पर हम लोग बोलते हैं, बुल मार्केट या बियर मार्केट ये किससे यहाँ पर रिलेटेड है, या तेजड़िया मंदड़िया, ध्यान में रखना ये शेयर मार्केट से संबंधित यहाँ पर क्या है, टर्मिनोलॉजीज है। तो ध्यान में रखिएगा ये बुल और बियर किस व्यापार क्षेत्र से जुड़े हैं, तो ध्यान में रखिएगा ये कौन से व्यापार क्षेत्र से जुड़े हैं, शेयर मार्केट से जुड़े हैं। तो बुलिश किसको बोल रहे हैं, जो ये प्रिडिक्ट करता है कि आने वाले समय में हम लोग क्या देख रहे हैं, शेयर मार्केट में क्या दिखने वाली है अपने को, यहाँ पर तेजी दिखने वाली है। जबकि हम लोग क्या देख रहे हैं, बियर, ठीक है, ऐसे व्यक्ति को यहाँ पर कहते हैं, आ, कहते हैं जो ये प्रिडिक्ट कर रहा है यहाँ पर कि शेयर मार्केट में आगे आने वाले समय में क्या होगी, मंदी। तो चूंकि हम लोग क्या देख रहे हैं कि बुल की प्रकृति कैसी होती है, एग्रेसिव होती है, ठीक है, और वो किसी भी चीज़ों को सिंग से उठाकर ऊपर की ओर क्या करता है, यहाँ पर पटकता है। तो दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं, ये तेज़ी को क्या करता है, यहाँ पर शो करता है। वही हम लोग बियर क्या देख रहे हैं, पंजा मार के यहाँ पर नीचे यहाँ पर गिराता है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि जब मार्केट यहाँ पर स्लो होगा तो उसको हम लोग बियरिश मार्केट के नाम से हम लोग यहाँ पर जानते हैं। तो ध्यान में रखना बुल और बियर किससे रिलेटेड है, यहाँ पर शेयर मार्केट से रिलेटेड है। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं।
इनसाइड ट्रेडिंग संबंधित है। तो ध्यान में रखना, इनसाइड ट्रेडिंग जो शब्द है वो भी किससे जुड़ा हुआ है यहाँ पर, शेयर बाजार से। तो इनसाइड ट्रेडिंग किसको बोलते हैं, जब देखिए कोई भी एक यहाँ पर कंपनी वाला, ठीक है, या शेयर मार्केट में हम लोग क्या देख रहे हैं, कोई एक कंपनी की निजी जानकारी या संवेदनशील जानकारी को गलत तरीके से प्राप्त करके, ठीक है, और उस जानकारी के हिसाब से उस जानकारी को देखते हुए शेयर की खरीदी करके यहाँ पर रख लेना और समय आने पर क्या कर देना, उसको बेच देना। तो ये भारत में क्या है, यहाँ पर बैन है। तो ध्यान में रखना, इनसाइड ट्रेडिंग मतलब गुप्त सूचनाओं को प्राप्त करना, अवैध तरीके से प्राप्त करना और उस अवैध तरीके से प्राप्त करके उसको शेयर मार्केट में उस सूचनाओं को यहाँ पर यूज़ करना ही क्या कहलाता है, यहाँ पर इनसाइड ट्रेडिंग कहलाता है। तो ध्यान में रखना, इनसाइड ट्रेडिंग किससे संबंधित है, तो शेयर मार्केट से संबंधित है। चलो नेक्स्ट प्रश्न की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा कृत्रिम समझी यहाँ पर जाती है? तो ध्यान में रखना, इसमें से जो एस डी आर है, ठीक है, जब हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय यहाँ पर मुद्रा बाजार की बात करते हैं और जब हम लोग यहाँ पर आईएमएफ की बात करते हैं तो वो जो स्वीकृत यहाँ पर मुद्रा है कुछ वहाँ पर है, वही हम लोग क्या देख रहे हैं, ये सदस्य देशों को जो वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ से यहाँ पर संबंधित है उनके लिए एक कोटा यहाँ पर निर्धारित होता है, ठीक है। तो उनको कुछ एक राशि यहाँ पर जमा करनी पड़ती है और उस राशि जो भी उनका यहाँ पर कोटा है उनके अनुसार उनको एक यहाँ पर एस डी आर यहाँ पर जारी किया जाता है, जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, special drawing right, special drawing right. तो ध्यान में रखना, निम्नलिखित में कौन सी मुद्रा कृत्रिम समझी जाती है, तो कौन सी समझी जाती है, एस डी आर, या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेशल ड्राइंग राइट। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर कहता है कि भारत में जेंडर बजटिंग कब यहाँ पर शुरू किया गया था। तो जेंडर बजट से हम लोग क्या समझते हैं कि जब बजट में किसी विशेष वर्ग को, महिला और बच्चे वर्ग को ध्यान में रख के कुछ विशेष प्रयोजन करते हुए उसमें एक अलग से राशि यहाँ पर, एक अलग से प्रावधान उसमें यहाँ पर किया जाए, इसको हम लोग यहाँ पर बोलते हैं जेंडर बजटिंग। तो भारत में जो जेंडर बजटिंग है, ध्यान में रखना, केंद्रीय बजट 2005-6 में यहाँ पर भारत में यहाँ पर क्या किया गया था, लाया गया था। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं हम। अगला प्रश्न है यहाँ पर कि पंद्रहवें पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश के आधार पर संघीय करों के कुल आया नहीं है ये, ये क्या है, आय का, कुल आय का हिस्सा केंद्र से राज्य के मध्य वृद्धि के लिए निश्चित यहाँ पर किया गया है। तो ध्यान में रखना, हम लोग क्या देख रहे हैं कि पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश के आधार पर संघीय करों के कुल आय का हिस्सा केंद्र से राज्य के मध्य, ठीक है, वितरण के लिए निश्चय किया गया। तो देखो हम लोग क्या देखते हैं यहाँ पर कि वित्त आयोग जो है, ठीक है, एक सजेशन यहाँ पर राष्ट्रपति को देता है और ये सजेशन क्या है कि कैसे केंद्र और स-, राज्य सरकार के मध्य यहाँ पर करों का यहाँ पर क्या किया जाए, वितरण किया जाए या बंटवारा किया जाए। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि राज्य के मध्य वृद्धि के लिए एक निश्चित किया गया है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि पंद्रहवें वित्त आयोग क्या बोलता है कि राज्यों को कुल यहाँ पर करों का इकचालीस प्रतिशत यहाँ पर क्या करना चाहिए, दे देना चाहिए। ठीक है, तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है अपने, ठीक है, एन के सिंह जी हैं। ठीक, तो ध्यान में रखना कितना प्रतिशत यहाँ पर 41%। ध्यान में रहे यहाँ पर कि चौदहवां वित्त आयोग जो था उन्होंने यहाँ पर 42% का यहाँ पर क्या दिया था, रिकमेंडेशन दिया था, जिसको 1% कम करते हुए वर्तमान में पंद्रहवें वित्त आयोग ने यहाँ पर 41% कर दिया है। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। और अगला प्रश्न है कि भारत में बजट का राजस्व अनुमान तैयार किया यहाँ पर जाता है। तो भारत में हम लोग क्या देख रहे हैं कि बजट का जो राजस्व अनुमान है वो किसके द्वारा यहाँ पर तैयार किया जाता है। तो देखो ये जितने भी काम हैं वो किसके काम है, यहाँ पर वित्त मंत्रालय के काम है। तो ध्यान में रखना भारत में बजट का राजस्व अनुमान यहाँ पर तय करने का काम कौन करता है, यहाँ पर वित्त मंत्रालय करता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। और अगला प्रश्न बोलता है यहाँ पर कि किस अनुच्छेद के द्वारा यहाँ पर वित्त आयोग का यहाँ पर गठन का प्रावधान किया गया। तो ध्यान में रखना संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत भारत में हम लोग क्या देख रहे हैं कि राष्ट्रपति के द्वारा प्रत्येक पाँच साल हेतु, है ना, पाँच साल खत्म होने के पूर्व ही एक वित्त आयोग के यहाँ पर गठन या एक फाइनेंस कमीशन के एक गठन का यहाँ पर क्या किया गया है, प्रावधान किया गया है। तो ध्यान में रखना निम्न में से किस अनुच्छेद के तहत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है, तो अनुच्छेद 280 या आर्टिकल 280 के तहत। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर बोलता है कि केंद्र व राज्यों के मध्य वित्त का बंटवारा यहाँ पर किया जाता है। तो किसके सिफारिश पर किया जाता है दोस्तों, वित्त आयोग की सिफारिश पर यहाँ पर किया जाता है। तो केंद्र व राज्यों के मध्य वित्त का बंटवारा ये ऑलरेडी हम लोग यहाँ पर पढ़ चुके थे। तो पंद्रहवें वित्त आयोग ने यहाँ पर ध्यान में रखना इकचालीस परसेंट का यहाँ पर क्या किया है, रिकमेंडेशन किया हुआ है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो भारत में वित्त आयोग का प्रमुख कार्य क्या है, जैसा, जैसा कि हम लोग पहले ही इसको पढ़ चुके हैं यहाँ पर, केंद्र तथा राज्यों के मध्य राजस्व का यहाँ पर वितरण करना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। तो आज का सेशन हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद है आपको संबंधित जितने भी क्लास हम लोग यहाँ पर पढ़ते जा रहे हैं वो काफ़ी कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर होते जा रहा है, क्योंकि ऐसे ही प्रश्न आपके प्रारंभिक परीक्षा में यहाँ पर पिछले यहाँ पर समय पूछे गए थे और इस बार भी यहाँ पर पूछे जाने की संभावना है। तो अगली क्लास के लिए बने रहिए यहाँ पर Competition Community के elearning प्लेटफॉर्म में। धन्यवाद।